हेलो गाइज, मैं हूं हरी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अपना कोचिंग सेंटर। एक बार फिर से तहे दिल के साथ स्वागत करता हूं आप लोगों का गाइज इस सेशन में। जैसा कि आप सभी जानते हैं गाइज, इस सेशन के माध्यम से आप लोगों को lucent gk के सामान्य ज्ञान का प्रैक्टिस सेट करवाया जाता है गाइज क्यू टेस्ट के माध्यम से, जो कि सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण होते हैं गाइज। तो पूरा सेशन को जरूर देखिएगा गाइज, क्योंकि और ज़रूर पूरा प्रैक्टिस सेट कीजिएगा, क्योंकि होने वाली है उसमें सभी के सभी परीक्षाओं के लिए इम्पोर्टेंट है गाइज। चलिए स्टार्ट करते हैं। और हमारा आज का मोटिवेशन थॉट है गाइज, जो कि आप लोगों को हमेशा मोटिवेट करके रखेंगे। ख्वाहिशों को का ख्वाहिशों का एक मिनट गाइज, ख्वाहिशों का कैदी हूँ, मुझे हकीकत सजा देती है, आसान चीज़ों का शौक नहीं, मुझे मुश्किलें मज़ा देती है। जी गाइज, बहुत अच्छी थॉट है, हमेशा आप लोग को मोटिवेट करके रखेगी। और चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा जो पहला सवाल है गाइज आप लोग के बीच में। कश्मीर के प्रसिद्ध शासक जैन उल आबेदीन ने महाभारत, राज तरंगिनी आदि संस्कृत ग्रंथों का अनुवाद किस भाषा में करवाया? बिल्कुल सही जवाब है guys, option number C is the correct answer हो जाएगा, फारसी भाषा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइज, क्वेश्चन नंबर टू, कश्मीर के किस शासक को कश्मीरी बड़शाह, जिसे महान सुल्तान के नाम से भी जाना जाता है, के नाम से याद किया जाता है? बिल्कुल सही जवाब है, option number A is the correct answer हो जाएगा दोस्तों, जैनुल आबेदीन को। क्वेश्चन नंबर थ्री है गाइस, महाभारत का बंगला में अनुवाद बंगाल के किस सुल्तान ने करवाया था? जी गाइज, इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा गाइज, लेकिन बी में जो है गाइज ये ऑप्शन गलत है गाइज, ध्यान रखिएगा। मोहम्मद शाह प्रथम नहीं होगा, नूर नुसरत शाह होगा, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर बी गलत हो आ, सही होगा गाइज। एक मिनट में फिर से लिख देता हूँ आप लोग के बीच में, नुसरत शाह, याद रखिएगा नुसरत शाह होगा, है ना, याद रखिए, ये सही करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन बी जो ऑप्शन मैंने लिखा हुआ है वो गलत टाइप हो चुका है गाइस, सुधार लीजिएगा, नुसरत शाह होगा। और मैं जब भी आप लोगों को टेलीग्राम चैनल में इसका पीडीएफ शेयर करूंगा तो आप लोग को करेक्शन करके दूंगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर है गाइस, निम्नलिखित में से भारत का पहला मुस्लिम शासक कौन था जिसने हिंदुओं से जजिया कर ना लेने का आदेश दिया?
बिल्कुल सही जवाब है guys, option number A is the correct answer हो जाएगा अलाउद्दीन हसन बहमन शाह ने। पांचवा सवाल है गाइस आप लोग के बीच में, किस बहमनी शासक ने प्रसिद्ध सूफी मोहम्मद गेसु दराज बंदानवाज को भू अनुदान दिया? बिल्कुल सही जवाब है जवाब है guys, option number B is the correct answer हो जाएगा ताजुद्दीन फिरोज को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है आप लोग के बीच में दोस्तों, बहमनी साम्राज्य को किसने चरमोत्कर्ष पर पहुंचाया? बिल्कुल सही जवाब है guys, option number C is the correct answer हो जाएगा महमूद गवां ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेवन है गाइस, टोडरमल का पूर्वगामी किसे कहा जाता है? बिल्कुल सही जवाब है, option number A is the correct answer हो जाएगा दोस्तों महमूद गवां को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एट है दोस्तों, बहमनी साम्राज्य का कितने राज्यों में विभाजन हुआ? बिल्कुल सही जवाब है, option number D is the correct answer हो जाएगा दोस्तों पांच राज्यों में। क्वेश्चन नंबर नाइन है गाइज, बहमनी साम्राज्य से सबसे पहले कौन राज्य स्वतंत्र हुआ? बिल्कुल सही जवाब है guys, option number A is the correct answer हो जाएगा बरार। क्वेश्चन नंबर टेन है गाइज, बहमनी साम्राज्य से सबसे अंत में कौन राज्य स्वतंत्र हुआ? बिल्कुल सही जवाब है, option number D is the correct answer हो जाएगा दोस्तों बीदर। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, अदीना मस्जिद कहाँ स्थित है गाइज? बिल्कुल सही जवाब है guys, option number B is the answer हो जाएगा बंगाल में। क्वेश्चन नंबर बारह है गाइज, अटाला मस्जिद कहाँ स्थित है? बिल्कुल सही जवाब है, option number A is the correct answer हो जाएगा जौनपुर में। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है गाइज, प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ अवस्थित है गाइज? ये यूपीएससी 2009 में पूछा हुआ सवाल है। बिल्कुल सही जवाब है, option number C is the correct answer हो जाएगा हम्पी में। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है गाइज, कृष्णदेव राय का उड़ीसा के शासक प्रताप रुद्र गजपति के विरुद्ध अभियान को किस इतिहासकार ने सोलहवीं सदी के भारतीय इतिहास की सबसे शानदार सैनिक घटना कहा है?
बिल्कुल सही जवाब है option number C is the correct answer होगा नीलकंठ शास्त्री। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है गाइज आप लोग के बीच में, प्रसिद्ध विजय विट्ठल मंदिर जिसके छप्पन दत्तक्षित स्तंभ संगीतमय स्वर निकालते हैं कहाँ अवस्थित है? बिल्कुल सही जवाब है option number C is the correct answer हो जाएगा हम्पी में। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है दोस्तों आप लोग के बीच में, राजा कृष्णदेव राय के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? बिल्कुल सही जवाब है option number D is the correct answer हो जाएगा दोस्तों। उन्होंने अपनी सर्वश्रेष्ठ कृति अमुक्तमाल्यद की रचना संस्कृत में की। ये क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है गाइज, भक्ति आंदोलन के प्रारंभिक प्रतिपादक कौन थे? बिल्कुल सही जवाब है option number A is the correct answer हो जाएगा रामानुज आचार्य। क्वेश्चन नंबर एटीन है गाइज आप लोग के बीच में, पंजाब में भक्ति आंदोलन के अग्रदूत कौन थे? बिल्कुल सही जवाब है guys option number A is the correct answer हो जाएगा गुरु नानक। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है गाइज, भक्ति आंदोलन को दक्षिण भारत से लाकर उत्तर भारत तक प्रचारित करने का श्रेय किसे दिया जाता है? बिल्कुल सही जवाब है option number C is the correct answer हो जाएगा रामानंद को। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है गाइज, महाराष्ट्र में भक्ति संप्रदाय निम्नलिखित में से किसकी शिक्षाओं द्वारा फैला था? बिल्कुल सही जवाब है option number B is the correct answer हो जाएगा दोस्तों संत ज्ञानेश्वर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है दोस्तों, कबीर के गुरु कौन थे? बिल्कुल सही जवाब है option number A, option number B is the correct answer हो जाएगा गाइस रामानंद। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी कहाँ हुआ था? ये एस एस सी दो हज़ार दो में पूछा हुआ सवाल है गाइस। बिल्कुल सही जवाब है option number B is the correct answer हो जाएगा वाराणसी या मगहर। क्वेश्चन नंबर थर्ड है दोस्तों, चैतन्य महाप्रभु किस संप्रदाय से जुड़े हुए थे?
बिल्कुल सही जवाब है, option number C is the correct answer हो जाएगा दोस्तों, गौड़ीय संप्रदाय से। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है आप लोग के बीच में गाइज, पुष्टि मार्ग के दर्शन की स्थापना किसने की? यह आरआरबी में पूछा हुआ सवाल है गाइज। बिल्कुल सही जवाब है, option number D is the correct answer हो जाएगा, वल्लभाचार्य ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, जो कि आज का हमारा लास्ट सवाल भी है गाइज। किस संत ने ईश्वर को अपने पास अनुभव करने के लिए नृत्य एवं गीतों यानी कि कीर्तन को माध्यम बनाया? बिल्कुल सही जवाब है, option number D is the correct answer हो जाएगा, चैतन्य महाप्रभु ने। तो ये हुए आज के हमारा टॉप 25 क्वेश्चन गाइज, जो कि सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण है। सेशन कैसा लगा कमेंट बॉक्स के माध्यम से फीडबैक जरूर दीजिएगा, और सेशन अच्छा लगा तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा हमारे चैनल को, और टेलीग्राम चैनल पर भी जुड़ जाइएगा गाइज, क्योंकि यहाँ पर मैं आपको बहुत सारे कंटेंट शेयर कर देता हूँ जो कि सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए इम्पोर्टेंट होते हैं। सेशन को पूरा देखने के लिए आप लोगों को तहे दिल से एक बार फिर से शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। और सेशन को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, साथ में दोस्तों के बीच में भी शेयर कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेक्शन में, तब तक के लिए बने रहिए हमारे चैनल में। जय हिंद, जय भारत।